बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। कहाँ से शुरू करें, पेचीदा दास्ता है, बहुत मुश्किल है बोलना। और मैं अभी थोड़ी देर पहले किसी से कह रहा था मुझे बोलना अच्छा नहीं लगता, अब मुझे सुनना अच्छा लगता है। पता नहीं ये कौन सी चीज़ है, लेकिन है। अब मुझे सुनना ज़्यादा अच्छा लगता है। मैं कितना अच्छा सुन रहा था, कितना बढ़िया बोल रही थे आप। मुझे कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं थी घर पे। मैं इंग्लिश भी बोल सकता था, Hindi भी बोल सकता था, और जो मैं बोलना चाहता था मैंने वही किया। ये तीसरी जनरेशन है हमारी ब्रॉडकास्टिंग में। मेरे ग्रैंडफादर ने रेडियो शुरू किया 1939 में, बहुत बड़ा नाम है उनका। फादर 62 में रेडियो में आए, देन टेलीविजन में। मेरे ग्रैंडफादर फिर लास्ट में टेलीविजन में आए। और मैंने सोचा था कि मैं ये नहीं बनूंगा, ये मुझे नहीं करना, क्योंकि इन दोनों ने कर लिया है, अब मुझे कुछ और करना है। मैं दरअसल करना चाहता था थिएटर, तो एक असफल थिएटर वाला, कुछ कुछ जर्नलिस्ट वाला, ये शख्सियत आपके सामने अगर है तो खड़ी है आपके साथ। Innovation, Innovation, इसका संबंध जो ताल्लुक है वो दिमाग से ज्यादा है, मस्तिष्क से ज्यादा है, माइंड से ज्यादा है। मिसाल के तौर पे मैं एक बहुत सुंदर खूबसूरत घर में रहता हूं जिसमें सब डिजिटल और सारा गैजेट्स है। मैं रहता हूं उसमें, जाता हूं, दरवाजा खुलता है एआई से और सब कुछ स्क्रीन आता है, ये आता है, फोटोग्राफ आती है, सब। मैं आज टॉपिक पे ही बोलूंगा। बहुत अच्छी बात है, आप रहिए उसमें, साल, दो साल, दस साल, पंद्रह साल अकेले रहिए तबीयत के साथ। जब ऊब जाएं तो मुझे बताइएगा, ऊब जाएंगे, निश्चित तौर से ऊब जाएंगे। आप चाहे जितनी खूबसूरत तमाम सारी चीजें सजो लीजिए जिंदगी की, लेकिन जिंदगी अभी उसमें नहीं छू पाएगी। मैं विरोधी नहीं हूं टेक्नोलॉजी का, बिल्कुल नहीं, थोड़ी कम आती है मुझे, लेकिन समझता हूं चेंजिंग जो है, जो, जो चीजें बदलती हैं उस चीज को मैं समझता हूं, लेकिन ठीक है। फिर क्या होता है, मैं एक आपको दो लाइन सुनाता हूं और फिर देखिए जिंदगी कैसे बदलती है और कहां से creativity जो शब्द है वो आती है। एक नन्ही चिड़िया आंगन में आती है, गीत गाती है, गुनगुनाती है। अब दूसरी लाइन के लिए पहली लाइन लिखी गई है, सोचिएगा यहीं पे Innovation, creativity, फ्यूचर लाइफ, जो भी आपने इक्वेशन बनाई है वो सारी क्लियर हो जाएगी। एक नन्ही चिड़िया आंगन में आती है, गीत गाती है, गुनगुनाती है।
चिड़िया के लिए आँगन जरूरी नहीं है, आँगन के लिए चिड़िया जरूरी है। आप पूछेंगे इसमें क्या हुआ? ये जो आँगन है ना, जब उसको जिंदगी छू देती है, जब जिंदगी छू देती है किसी चीज को, तो वो जीवन तो पेड़ तो है, लेकिन चिड़िया नहीं बैठती उस पे। जिस दिन चिड़िया से मतलब है जिंदगी, अलाइव, तो creativity जो है उसके अंदर जब आएगी ना, तो आपको मुट्ठी में नहीं पकड़ा जा सकता है। ये जो थोड़ा सा कम है, हम परफेक्ट, perfection जैसी चीज मेरे दोस्त कुछ तो लोगों ने पाली, कुछ लोगों के पास होती है जीवन में कि मैं परफेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट, सोलह मात्रा ये वो सब, teacher I am the best, जब मैं उतरता हूँ तो बायोलॉजी बेस्ट पढ़ाता हूँ। नहीं सर, perfection जैसी कोई चीज नहीं होती। तो जो लड़खड़ाते हैं ना, वही खड़े होते हैं। पहली बात तो ये। अब मैं आता हूँ फ्यूचर की तरफ। ये दोनों चीजें हैं तो हम फ्यूचर के कैसा, कैसा, कैसा बनाना चाहते हैं। देखिए, सारा जो उपक्रम है, जो सारी चीजें चल रही हैं सबके जिंदगी में, मैं वहाँ से बात करता हूँ। हम सारे लोग, चाहे वो वहाँ बैठे हों और चाहे सर यहाँ बैठे हों, हम सारे लोग जिंदगी को अपने आसान, सरल और अच्छी बनाना चाहते हैं। सारे लोग, चाहे कोई महात्मा जो बोल रहा हो, प्रीचर, वो सब यही बता रहे हैं आजकल कि जिंदगी आसान ऐसे हो जाएगी, सोलह बार इसको पढ़ो, आठ बार उसको पढ़ो, सब यही बता रहे हैं। होगा कैसे, होगा कैसे, ये मुझे बताओ कोई। अगर किसी के पास हो एक चीज मंत्र तो बताओ, किसी के पास नहीं है। तुम्हें अपना मंत्र खुद खोजना है जिंदगी में। मैं तुम्हारे खोल में नहीं आ सकता। मैं तुम्हें अपना एक्सपीरियंस बता सकता हूं कि मैं केदारनाथ दो हज़ार तेरह में चला गया था, खत्म कहानी थी, बताने के लिए यहां नहीं खड़ा था। ना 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 ना, खत्म था। घर वालों को डेढ़ महीने पता ही नहीं था कि मैं कहां हूं, बह गया या चला गया। नहीं, ये मेरे प्रोफेशन की वो है। तो इसमें क्या कहूं मैं। फिर उस दिन समझ में आया एक बात जो महत्वपूर्ण है, मैं बता रहा हूं, जिंदगी की तरफ मुड़ रहा हूं मैं बस, क्योंकि सात मिनट बचे बस, और सात मिनट में मुझे जिंदगी समझानी है। क्या अजब सी बात है यार, सात मिनट में मुझे जिंदगी समझा देनी है। समझाएँगे, बताएँगे, इसीलिए खड़े हुए हैं। क्या होता है भाई मोहतरमा, होता यह है कि आप साल भर पढ़ते हो, तीन घंटे में पेपर लिखते हो, माफ करना सामने वाले पाँच मिनट में चेक कर देते हैं।
अजब जिंदगी है। छह मिनट में कहते हो जिंदगी का फलसफा समझा दो, मैं समझा देता हूं, लेकिन पत्रकारिता पे आज नहीं बोलूंगा, journalism पे आज नहीं, कतई नहीं बोलूंगा। आज कुछ और मूड है। आज मैं अपने प्रोड्यूसर से लड़के आया हूं। बड़ी जब नोकझोंक हुई सुबह सुबह, उठना सुबह अच्छा नहीं लगता अब मुझे, लेकिन फिर भी मैं बताता हूं, जिंदगी जो है ना वो एक तरह से नहीं समझाई जा सकती, बहुत मुश्किल है। मुझे उस दिन समझ में आया जब 2013 केदारनाथ की बाढ़ में फंस गया, डेढ़ महीने पता नहीं घर में, जो पहला कॉल पहुंचा उसमें यह था कि आप Prateek Trivedi के घर से बोल रही हैं। बोलने वाले ने भी, ऊपर वाले ने भी उसको पता नहीं कितनी ताकत दी होगी। अरे कहना चाहिए Prateek Trivedi मिल गए, यही है। पहला सेंटेंस तो ये होना चाहिए था। कम्युनिकेशन का, कम्युनिकेशन का तो नियम ये है कि मैं फला बलदेव जी बोल रहा हूं, प्रतीक जी मेरे बगल में है। उसने कहा आप वहां से बोल रही हो, तो अगले का तो और दिल सुकड़ गया। कम्युनिकेशन के लिए नहीं है। वो पहले पुराने जमाने में जब जाते थे ना एक, एक राजमहल से दूसरे या दूसरे, तो वो ये पहला सबक यही होता था, पहला सेंटेंस क्या बोला जाएगा ये तय था, क्या बोला जाएगा। तो उन्होंने कहा आप बोले, बोले हाँ। तो बोले अच्छा वही जो आज तक में, मैं उस समय आज तक में था, काम करते हैं। बोले हाँ क्या हुआ? अब डेढ़ महीने जो जिसका पता ना हो, तो उन्होंने कहा कि वो मिल गए हैं। बोला रखो डिमेंशिया, बल तमाम सारी की चीजें बाद में बात करेंगे कभी किसी समय, आज मौका नहीं है, आज तो आपको जिंदगी बतानी है। साढ़े चार मिनट। उस दिन समझ में आया, सच बता रहा हूं बच्चे, बिल्कुल तो मैं भले ईमानदारी के साथ, मैं कुछ नहीं रखता, मेरे पास कुछ है भी नहीं ना कुछ बताने के लिए, इतना बड़ी चीजें हैं मेरे पास कि मैं आपको बताऊं कि मैंने जिंदगी में ये ये हासिल कर लिया है। रोज अपनी एक दुनिया बनाता हूं, डेढ़ हजार दो हजार लोगों के बीच में मैं खड़ा होता हूं, और मेरा जो उस्ताद है वो एक मदारी है। सच में मैंने उसी से सारी Art सीखी, कम्युनिकेशन स्किल सीखे। वो कहता था जाओ घर से पैसे लेके आओ, नहीं लाए तो रात में ये खोपड़ी तुम्हारे घर में आएगी। और मैं आता था अपनी मां से कहता था पैसे दो नहीं तो ये खोपड़ी रात में आ जाएगी। मां कहती थी तुम बेवकूफ हो, लेकिन आज तक उसका कम्युनिकेशन जो है माथे पे जो चपका, तो आज तक तो जर्नलिस्ट तो बन नहीं पाया मैं, ईमानदारी से कह रहा हूं। लेकिन फिर कौन है जर्नलिस्ट ये भी मैं पूछ लूंगा, फिर कौन है ये भी पूछ लूंगा। बचे साढ़े तीन मिनट, ये भी स्किल है, पूरी बात नहीं खोली जाए, कुछ छोड़ के चाहिए जाए, तभी तो आप मुझे याद करेंगे ना, वरना तो क्या सब खत्म, पैसा हजम।
तो उस दिन समझ में आया बच्चे कि हर एक शख्स के पास एक स्टोरी होती है, हर एक शख्स के पास। मेरे पास भी बहुत अनगिनत हैं। अगर आप मुझसे कहेंगे कि वो बड़ा फेमस प्रोग्राम जो है बिग बॉस वाला जिसमें मैं अंदर था, वो बताइए स्टोरी, वो एक अलग डिफरेंट स्टोरी है। आप मुझसे कहिए कि केदारनाथ, वो अलग स्टोरी है। झारखंड में नक्सल्स और पुलिस और उसके बीच में तीन बजे फंस गया तो उसकी स्टोरी बताइए तो वो अलग स्टोरी है। लेकिन बताने के लिए मैं आज यहां हूं ना, इसलिए क्योंकि मैं जिंदा हूं। तो पहला सबक यह है, जिंदगी से कीमती कोई चीज नहीं है, उसको बचा के रखना है। उस दिन मैंने सोचा कि अगर मैं ना बचा होता तो मैंने कैसे बताई होती जिंदगी किसी को, क्या होती है। आप खुद रहें सुरक्षित, वो बहुत कीमती चीज है। पैसा, फेम, ये सब आएगा आपके पास। कॉन्फिडेंस है तो क्या, खेली तो है कॉन्फिडेंस का। वो जो मैं आपके साथ इतनी देर से बातें कर रहा हूं, मैंने कुछ तो प्रिपेयर नहीं किया, बस मुझे ये मालूम था Innovation ये है, creativity ये है, और इसके बाद जिंदगी का जो फलसफा जिसको आगे देखना है आपको, वो बहुत कीमती चीज है। और perfection जैसी कोई चीज नहीं होती। Perfection जैसी चीज होती तो फिर पता नहीं क्या था। हाँ, एक चीज जरूर है कि जब मैं बात करता हूं तो गुरुदत्त की या सत्यजीत रे की या फिर प्रेमचंद की, तो वैसा तो अभी कोई नहीं बना पा रहे हैं। हमने क्या किया है कि हमने पिकासो भी थोड़ा ले लिया है, डाविंची भी थोड़ा ले लिया है, और हमने थोड़ा सा, अ, अल सल्वाडोर डाली ले लिया है, एक कंपोजिशन बना दिया है और उस कंपोजिशन को दिखा रहे हैं, देखो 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 देखो, हमने इससे बनाया है, मशीन से बनाया है, अच्छा लगा? अरे ना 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 ना, ये नहीं दो, वो वाला दो, किस कौन सा? अरे बोले वो वाला दो जो बेंद्रे वाला है, तो बेंद्रे भी डाल दो इसमें। ये है ना, वो जो सांस लेती है पोर्ट्रेट में या पेंटिंग में जिंदगी, वो अभी कोई उसको रिप्लेस अभी कर नहीं पाया ना कर पाएगा। जिस दिन कब रिप्लेस कर देगा उस दिन फिर हमको ना बुलाइएगा, उसी एआई को यहां खड़ा करिएगा तो सुनिएगा, क्योंकि उसमें एरर नहीं होगी। इसमें एरर है, वो भी अच्छी लग रही है आपको कि सर के अंदर जो एरर है वो कितनी अच्छी है। प्रेमचंद दोबारा नहीं बना पाए, हाँ उनसे अच्छा बना लिया। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आज की नौ पीढ़ी में वो चीज नहीं है, बहुत फायर है, हमसे ज्यादा फायर है, लेकिन एग्जैक्ट वो नहीं बना पाए। तो रिप्लेस मशीन नहीं कर सकती। हमारे पास कुछ ऐसी चीजें हैं जो हमारी वो फीलिंग है जो जिसे creativity कहते हैं। हम मिक्सचर तो बना देते हैं बहुत सारी चीजों का, लेकिन एग्जैक्ट वहां अभी नहीं पहुंच पाए। तो जो ये गैजेट्स या मॉडर्न टेक्नोलॉजी है वो रिप्लेसमेंट आ रहा है बहुत सारे, अब तो न्यूज भी वही पढ़ रही है एआई। लेकिन माफ करिएगा, मुझे तो मजा अभी भी वही आएगा जब आप न्यूज पढ़ेंगी, तो मुझे तभी अच्छा लगेगा। लेकिन ठीक है, चीजें दोनों चलेंगी, आहिस्ता आहिस्ता चलेंगी। एक चीज और, 19 सेकंड बचे, एक चीज और, और वो ये है, Innovation से जरूरी नहीं, जो मैंने कहा था बताऊंगा, जरूरी नहीं कि वो चीजें खराब हो या मस्तिष्क, ना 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 ना, बहुत बहुत ऊपर ही रखा, ऊपर वाले ने इसको यहीं रखा है, यहां भी रख सकता था, यहां रखा, और उसने बहुत सारी चीजें दी हैं, लेकिन हर Innovation बहुत क्रिएटिव हो जरूरी नहीं, लेकिन creativity जो है वो इनोवेटिव, इनोवेटिव होगी, जरूर होगी। तो इसमें एक रिलेशन है, वो जो मैंने कहा था मैं बताऊंगा। आने वाला समय कैसा हो इसकी बात कर रहा हूं। तुम्हारे लिए सुंदर पर्वत नहीं सजो सका, तुम्हारे लिए नदियां नहीं बचा सका, संगम पे आने वाले पक्षियों को नहीं दिखा सका, वो नदी जिसके किनारे बैठ के हम दोनों लोग बात कर सकते थे वो नहीं सजो पाया, लेकिन इस उम्मीद के साथ तुम्हें छोड़े जाता हूं कि आने वाला कल तुम्हारा होगा, वो जो गलतियां मुझसे हुई हैं उनको तुम दोबारा नहीं करो। ये फ्यूचर है, क्योंकि अगर आपने वो सब कुछ बचा लिया, उस मॉडर्न घर में अगर आपने उस मधुमक्खी को बचा लिया, चिड़िया को बचा लिया, चिड़िया यानी जिंदगी को देख लिया, तो सब कुछ तो सुरक्षित है, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है। वो करना बहुत जरूरी है, फ्यूचर वहीं पर है, उसको छूते रहेंगे। जिंदगी आप कुछ भी काम करें, कुछ भी काम करें, जिसको जिंदगी ने नहीं छुआ या जिंदगी तक नहीं, मैं कम, कम्युनिकेशन का आदमी रोज स्किल उसी वही काम करता हूं, लोगों से, आम लोगों से मिलता हूं, उन्हीं से बीच में बैठता हूं, उन्हीं से बात करता हूं। 40 सेकंड में स्क्रीन कर लेना मेरी वो है कि 40 सेकंड में अगर नहीं कर पाया तो बेकार है। तो वो स्किल या वो लोगों से बात या उन चीजों के समस्या, दिक्कतें बहुत सारी हैं, मैं आज कह नहीं रहा हूं, बात नहीं कर रहा हूं, उनको जब तक नहीं सॉल्व करेंगे हम वहां रास्ता नहीं बना पाएंगे फ्यूचर का, अच्छा नहीं बना पाएंगे। बाकी चल तो रही है, जिंदगी चली रही है। मेरे फादर अपने फादर को कोस रहे थे और उनके फादर अपने वालों को कि उन्होंने अच्छा नहीं किया, लेकिन अब हमको कुछ ना कुछ तो सोचना पड़ेगा ना। नदियां, पहाड़, पानी, कितनी बड़ी क्राइसिस है, कितनी बड़ी चीजें सामने खड़ी हैं। तो आज बस अभी सिर्फ इतना, और जब आप बुलाएंगे तब दोबारा फिर आएंगे, ठीक है ना। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया।